हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? तो जिस दिन है आज शुक्रवार का, तारीख है दो सितंबर, सुबह के बज गए हैं पाँच और ये आज का व्लॉग है, आज ही जाएगा। मैंने सोचा बहुत टाइम से ऐसा नहीं हुआ है कि एक प्रॉपर रूटीन जो है मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पा रही हूँ मॉर्निंग का। और जैसे आप लोग चाहते थे कि एक प्रॉपर रूटीन मॉर्निंग का हो और जिस दिन आप व्लॉग डालते हैं ना उसी दिन का हो, इसके लिए मेरे को पास जो है काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे। और ये भी काफ़ी सारे कमेंट्स जो है वो आए थे कि दी आप हमें ना जो एक प्रॉपर मॉर्निंग रूटीन ऐसा बताओ, कब सोना है, कब उठना है, आ, किस तरह चीज़ें कैसे क्या मैनेज करनी है, सारी चीज़ें प्लीज़ डिटेल में बताओ। तो मैंने सोचा आज एक अच्छा सा मौका है मेरे पास, सारी चीज़ें मैं आपको जो आपको साथ शेयर करती हूँ। सुबह पाँच बजे उठी थी, आपने देखा अभी मौसम काफ़ी चेंज हो गया है, पाँच बजे भी आपको अंधेरा जो वो दिखाई दे रहा है। उठने के बाद थोड़ी देर देर मैं घूमी हूँ, फ्रेशन अप होके मैं घूमने गई थी थोड़ी देर के लिए, और घूमने के बाद तब तक मेरी चाय वगैरह बन गई थी। चाय पी के अब मैं आ गई सीधा किचन में और बाहर जो है एक अच्छा खासा दिन जो है निकल आया था। वरुण को मैंने पौने छः बजे उठा दिया था। वरुण ने अपनी मेडिटेशन वगैरह सारी चीज़ें जो है वो कर ली हैं। थोड़ी देर बहुत देर मैं जो है चाय पीने के बाद वरुण के साथ बैठी थी, क्योंकि अभी वरुण की मेडिटेशन मैंने जो आज से ही जो है वो स्टार्ट करवाई है। इसकी वजह से अभी दो चार दिन जब तक उसको अच्छे से नहीं आ जाता, सुबह मुझे दस मिनट उसको भी देने होंगे। तो उसी टाइम में से अभी टाइम निकाल कर मैं किचन में आ गई हूँ और आज जो है झटपट बनाने वाला नाश्ता जो वो मैं बना रही हूँ। जब हमारे पास कोई सब्ज़ी नहीं बची होती है ना और हमें फटाफट से सारा खाना बनाना होता है, तो मैं ये वाली जो है रेसिपी ज़रूर बनाती हूँ। और जहाँ तक मेरा आइडिया सबको ये रेसिपी बहुत पसंद होगी। प्याज और टमाटर का जो छोक होता है ना, खाली प्याज टमाटर की जो सब्ज़ी होती है वो वाली मैं बना रही हूँ। जैसे ही तेल गर्म हुआ उसमें मैंने ज़ीरा डाल दिया और उसके बाद प्याज डाल दिया। एक हरी मिर्च जो है वो लंबी काट के मैं डाल दूँगी, ताकि जो है क्या क्यों क्योंकि क्या होता है ना, पूरी सब्ज़ी बनती है तो उसमें हरी मिर्च का पता नहीं चलता है, बच्चों को छोटा छोटा काटते हैं। तो ये लिमिटेड सी मैंने सब्ज़ी बनाई है क्योंकि दोपहर के लिए मैंने ऑलरेडी छोले भिगो कर रखे हुए हैं। तो ये इसको मैं ढककर पकने के लिए अभी थोड़ी देर के लिए मैं छोड़ दूँगी। आपकी जो है पाँच मिनट में एक झटपट सी रेसिपी जो है बन के रेडी हो जाती है। खासकर जब आपके पास कोई भी सब्ज़ी नहीं होती ना, तो ये प्याज टमाटर का जो छोक रेडी करके देखिए। हम छोटे थे ना तब मैं ये बहुत ज़्यादा जो है वो खाती थी और ये तो हर किसी की पसंदीदा रेसिपी होती है। अब छान लेती हूँ आटा। इसी बीच में जो है वरुण की ड्रेस वगैरह प्रेस करना, वरुण को ब्रश कराना, मैंने भी ब्रश की है क्योंकि आप जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं ब्रश वरुण के साथ ही करती हूँ ताकि वरुण जो है ब्रश करने में आनाकानी ना करे किसी भी तरह की और अच्छे से ब्रश कर ले। क्योंकि क्या होता है ना, बच्चा कभी नींद में होता है या कुछ और जैसे भी होता है, कई बार बच्चे जो अच्छे से ब्रश नहीं कर पाते हैं। तो वो सारा काम करके अब आ गई हूँ मैं किचन में, आटा वगैरह लगा लिया है, सब्ज़ी हमारी हो गई है बन के रेडी।
ढककर इसको रख देंगे, आटा वगैरह लगा के अब साथ साथ में जो है मैं टिफ़िन रेडी कर दूँगी। परात में मैंने थोड़ा पानी डालकर रख दिया है और आटे को मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है इसमें एक छोटे से बाउल में, क्योंकि आजकल आप देख रहे हो कि मैं बाउल में आजकल ट्रां, आटा ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। क्या रीज़न होता है कि अभी जैसे वरुण का लंच रेडी हो जाएगा, उसके बाद हिमांक का होगा, उसके बाद आटा मैं जो है फ्रिज में रख दूँगी, मुझे बार बार जो है फिर परात कल यूज़ नहीं करनी पड़ेगी। क्या ना कि वरुण के पापा फिर साढ़े आठ, पौने नौ बजे के आसपास जाएंगे और तो मैं अपना खाना भी जो है उसी टाइम बना लूँगी और खा लूँगी। एक हेल्दी काम करने के लिए, एक जो पूरा एक सुपर फास्ट रूटीन में काम करने के लिए, एक अच्छा घर का काम करने के लिए, घर के काम के साथ साथ अपनी सेहत का भी ध्यान रखना होता है। तो साथ साथ में मैं अपने जो है खाने पीने का भी टाइम से ध्यान रखती हूँ। सुबह की दिया बाती जो है हिमांक के पापा करके जाते हैं, तो मैं ब्रेकफास्ट वगैरह सुबह सुबह ही मैं कर लेती हूँ, इसमें कोई वो नहीं रहता। फिर अभी नहाना है तो अभी जो है वो पहले नहाओ फिर काम करो फिर ब्रेकफास्ट करो। पहले ऐसा हो कर लेती थी मैं, लेकिन जब से दो बच्चे हुए हैं तो मैं ऐसा नहीं करती हूँ मैं। और अभी यहाँ पर कल पीछे ना किसी ने आ, मतलब पीछे जो घर बन रहे उधर साइड में खाली में वो सूख गए होंगे, तो ये पीछे देखो कितना किसी ने जलाया होगा और वो कितनी सारी जो है वो जल जल के उड़ उड़ के आती है ना राक्षसी राक्षसी, वो पीछे से उड़कर जो है वो आई है जाल में से निकल निकल कर, आगे भी आई है उड़ उड़ कर, और पीछे वा, आगे वाली बालकनी में भी और पीछे वाली में आप देख रहे हो इसमें भी काफ़ी सारी जो है उड़कर इकट्ठी जो हो गई है। राक्षसी राक्षसी होती है ना, जब हम किसी चीज़ को जलाते हैं तो इसी तरह पतंगे से बनकर जो है वो आते हैं। अभी मैं क्या करने वाली हूँ, एक रूम में घुसी हूँ तो एक रूम की मैं क्लीनिंग कर लूँगी। क्या होता है ना कि सुबह सुबह ना हमें एक एक मिनट जो है वो बहुत ज़्यादा कीमती होता है और उसी में हमें जो अपना टाइम जो है वो बचाना होता है। अभी हिमांक के पापा ना रहे तो मैंने सोचा तब तक जो है इस रूम की एक डीप क्लीनिंग हो जाए, क्योंकि क्या है ना कि नहा कर निकलेंगे तब तक सारे रूम में झाड़ू तो सॉरी सारे घर में झाड़ू तो निकलेगा नहीं, तो बीच में वो झाड़ू रहेगा रह जाएगा। इससे अच्छा है कि एक रूम की डीप क्लीनिंग जो हो जाए, एटलीस्ट हमें ये प्रॉपर एक काम तो हमारा डीप क्लीनिंग का ख़त्म हो जाएगा। हमें ये तो हो जाएगा हाँ ये रूम हमारा जो एकदम साफ़ है, इस रूम को दोबारा हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्योंकि बीच बीच में थोड़े थोड़े टाइम ऐसा आ जाता है कि उसमें हम पूरे घर का काम नहीं कर सकते, लेकिन खाली बैठ गए तो वो टाइम जो है वो वेस्ट हो जाता है। एकदम धूप इतनी भयंकर वाली होती है, चिलचिलाती धूप होती है, तो बस उसी में फिर बहुत काम करने का मन नहीं करता है। और यही काम करते करते मैं करीबन आठ बजे हिमांक जाता है, तो सवा आठ साढ़े आठ का जो ये टाइम हो गया था। बस इस रूम की डीप क्लीनिंग करके तब तक हिमांक के पापा आ जाएंगे, दिया बाती करेंगे और फिर मैं जो है खान के लिए खाना बनाऊंगी और अपने लिए भी जो है वो खाना मैं बना लूँगी। और इसी बीच में मैंने जो है एक कप चाय भी पी है, क्योंकि मुझे थोड़ी सी एनर्जी की ज़रूरत थी। आजकल थोड़ा सा ना बीपी लो चल रहा है तो हो जाता है कभी कभी गर्मी बहुत ज़्यादा हो जाती है और काम भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं ना, तो कभी कभी हो जाती है। और कभी कभी ऐसा होता है कि पानी कम पिया जाता है तो हो जाता है, लेकिन मैं पूरा ध्यान रखती हूँ पानी वगैरह पीने का।
बस ये सारा काम ख़त्म कर करके मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मेरा सारा काम ख़त्म जो है, जब प्रॉपर मैं मान लो बीच में मैं थोड़ा बहुत रेस्ट करने बैठ जाती हूँ ना तो आ, मेरा काम जो है वो दस साढ़े दस बजे तक ख़त्म होता है। अगर मैं बीच में बिल्कुल भी रेस्ट नहीं करती हूँ तो मेरा काम जो है नौ साढ़े नौ तक जो है वो पौने नौ सवा नौ कभी साढ़े नौ तक जो है वो ख़त्म हो जाता है। टोटली डिपेंड करता है और ये भी डिपेंड करता है कई बार हिमांक की गाड़ी पौने आठ आ जाती है कई बार हिमांक की गाड़ी आठ आती है। कई बार ऐसा होता है पाँच सात मिनट जो और भी ज़्यादा लेट जो वो हो जाती है। और बाकी के काम जो मैं शुरू करती हूँ हिमांक के जाने के बाद जो वो शुरू करती हूँ ताकि मुझे बार बार अपने काम छोड़ने ना पड़े। अभी क्या है हिमांक के पापा चले गए हैं और अभी मैं झाड़ू वगैरह लगाऊँगी। झाड़ू वगैरह लगाने के बाद जो है फिर मुझे ये साथ में सोफ़े वगैरह साथ साथ में सेट कर देने हैं। वैसे तो सुबह मैं एक बार हाथ निकाल चुकी हूँ इसमें से और लेकिन फिर भी क्या होता है ना, बैठे हैं उठे हैं तो थोड़ा बहुत हो ही जाता है तो एक बार हल्का सा हाथ भी मैं उसमें से निकाल दूँगी। अभी यहाँ पर कुछ दवाइयाँ थी, इसमें से मैं चेक कर रही थी कौन सी एक्सपायरी है। अगर एक्सपायरी तो मैं उसको निकाल दिया मैंने उनको और ये बची हुई दवाइयों पर मैं बाहर एक बार कपड़ा सा लगा दूँगी। और कपड़ा लगाने के बाद जो है बची हुई दवाइयों को अभी तो मैं रखूँगी टीवी यूनिट पे। उसके बाद जो है क्योंकि इसकी ना बास्केट अभी मुझे धोनी है, जिस बास्केट में ये रखा हुआ था, और धोने के बाद जो है वापस मैं उसी जगह पर लगा दूँगी जहाँ पर मैं सारी दवाइयाँ वगैरह रखती हूँ। तो जी यहाँ का काम मेरा ख़त्म हो गया, अंदर का सारा भी बाहर का रहता है झाड़ू वगैरह लगाना। फिर उसके बाद जाऊँगी मैं किचन में। किचन में जाने के बाद मुझे काफ़ी सारे काम होते हैं। वैसे तो मैं एक बार किचन में कपड़ा लगा चुकी हूँ ताकि चींटियाँ वगैरह ना आए। हमें हमेशा ना इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, जैसे ही किचन का काम ख़त्म हो जाए ना, आटा वगैरह जहाँ भी रोटियाँ वगैरह बनाते हैं, एक बार गीला कपड़ा अच्छे से ज़रूर लगा दे, नहीं तो क्या है ना आजकल चींटियों का बहुत ही ज़बरदस्त वाला गड़बड़ वाला मामला जो है वो चल रहा है, चींटियाँ बहुत ज़्यादा जो है वो आ जाती हैं। बस अभी जो है हो गया यहाँ पे क्लीनिंग। अब बारी आती है एक रूम की, तो जैसे हमारी मैंने बताया था जैसे डीप क्लीनिंग हो गई है, अभी आती है इस यहाँ की डीप क्लीनिंग की बारी। क्योंकि क्या होता है ना, बहुत सारा सामान जो हम यूज़ करते हैं जल्दी जल्दी में ऐसे ही रख देते हैं, उसको ऑर्गेनाइज़ करके नहीं रखते, जहाँ पर जिसकी जो सामान की जगह होती है वो हम रख नहीं पाते हैं। तो बस अभी थोड़ा सा टाइम निकाल कर, पाँच मिनट निकाल कर मैं ये भी जो वो कर लूँगी, साथ साथ में कपड़ा लगा दूँगी। एक अच्छा सा कोलीन भी जो है, कोलीन से मैं इसको साफ़ कर दूँगी। पहले लगाऊँगी एक सूखा कपड़ा और उसके बाद जो है वो मैं कोलिन से मैं अच्छे से साफ़ कर दूँगी। मान लो थोड़ी बहुत धूल मिट्टी भी होगी ना तो कपड़े से वो निकल जाएगी गंदगी जो है। मान लो डायरेक्ट कोलिन लगाऊँगी ना तो उससे क्या होता है, गंदगी चिपक जाएगी और अच्छे से जो है वो साफ़ भी नहीं हो पाएगा। सूखा कपड़ा लगाने के बाद अगर आप कोलिन से साफ़ करते हो ना तो और भी बहुत अच्छे से जो है वो क्लीन हो जाता है। चाहे इसमें टीवी यूनिट है, मेरा शूज़ रैक है, या फिर जो है आ, मेरी अलमारी है, चाहे कुछ भी है, मतलब सारी चीज़ें मैं ऐसे ही कॉलिन से अच्छे से जो है वो क्लीन कर लेती हूँ। क्रॉकरी यूनिट यानी और जो है अलमारी के बारे में काफ़ी सारे कमेंट आए थे, मैं पूछना आज फिर मैं भूल गई हूँ, उसके लिए सो सॉरी। मैं क्या होता है ना, बहुत बार हिमांक के पापा लेट आते हैं और मेरा दिमाग से निकल जाता है और शाम को इतना, और फिर ऊपर से वरुण के एग्ज़ाम जो है वो चले हुए हैं। अच्छा, कल ना किसी को बुरा लगा है कमेंट बॉक्स में कि आपने मेरे कमेंट का रिप्लाई नहीं किया। आ, मैं उनका कमेंट जो है वो ध्यान से मेरा उतर गया था। उन्होंने पूछा था कि आप जो है बड़े वाला जो डोंगा है मलाई का, मेरा पतीला है, उसमें कटोरी क्यों डाल के रखते हो? भाई साफ़ और सीधा और सिंपल सा रीज़न है, कटोरी डाल के रखते हैं ना तो एक तो दूध आराम से डल जाता है, दूसरी क्या चीज़ होती है, बच्चों को मान लो मैं अवेलेबल नहीं हूँ, हिमांक या वरुण को लेना, तो वो भी आराम से दूध निकाल लेते हैं, ठीक है। तीसरी चीज़ क्या होती है कि हम लोग बार बार हाथ नहीं लगा पा, लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। दूध जब हम किसी पतीले में डालते हैं तो माप कर एक अच्छे मेज़रमेंट से दूध डालते हैं ना, मान लो बच्चों को डेढ़ दो गिलास दूध पीना है, मुझे निकालना है, तो मुझे मेज़रमेंट बहुत आसानी से हो जाता है। तो बस यही कुछ होती है कि इन चीज़ों की वजह से ही मैं थोड़ा ये डाल के जो है वो रखती हूँ। मेन चीज़ तो क्या होती है कि दूध जो है कटोरी से डालते हैं तो एक तो मेज़रमेंट बहुत अच्छे से होता है और दूसरा दूध जो है नीचे गिरता नहीं है। क्रॉकरी यूनिट भी अच्छे से क्लीन हो गई, साथ साथ में फ्रिज पे भी कपड़ा लगा दिया है। ऐसे ऐसे ही जो डेली क्लीनिंग हम करते हैं ना तो फिर ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। चाहे डेली करो, मतलब एक दिन छोड़ो एक दिन करो, या दो दिन छोड़कर तीसरे दिन करो, बस यही साथ साथ में जो है वो करते रहें। सुबह से शाम तक हमारे काम जो है वही चलते रहते हैं। और शाम को अगर मैं रात की बात करूँ तो रात को अगर अगर आपका बड़ा परिवार है तो आपको साढ़े नौ बजे तक मैक्सिमम, ज़्यादा से ज़्यादा दस से ज़्यादा लेट कभी नहीं करना चाहिए सोने में। और सुबह जो है वो पाँच बजे तक उठ जाना चाहिए। अगर और बहुत ज़्यादा जैसे परिवार है पाँच बंदों का, छः बंदों का, आपको पाँच, पौने पाँच, पाँच तक उठ जाना चाहिए। अगर आपका छोटा परिवार है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो साढ़े पाँच बजे तक आराम से, साढ़े पाँच तक जो है अगर प्रेशर नहीं है, छोटे बच्चे नहीं है घर में, लंच वगैरह बनाने का प्रेशर नहीं है, तो भी आप साढ़े पाँच बजे तक उठ सकते हैं। क्योंकि फिर वही होता है, अगर मान लो फिर सबके घर का ना अलग अलग रूटीन होता है, कोई मेड रखता है, हेल्प मतलब हेल्पर रखता है, किसी के घर में छोटे बच्चे होते हैं, किसी के घर में नहीं होते, तो सबका एक ना डिफरेंट डिफरेंट एंगल होता है, डिफरेंट डिफरेंट रूटीन जो है वो हो जाता है। तो एक प्रॉपर रूटीन तो मैं अभी आप लोगों को क्या बताऊँ कि इसको कितने बजे उठना चाहिए, कितने बजे सोना चाहिए, लेकिन वही पाँच से साढ़े पाँच बजे तक का ना टाइम जो सुबह का होता है उठने का, सबसे बेस्ट टाइम जो है वो होता है। और रात को सोने का जो टाइम होता है ना वो भी आप ये मान के चलिए, रात को अगर बड़ा परिवार भी है फिर भी तो आपको रात को साढ़े नौ दस बजे तक सो जाना चाहिए। और अगर आपको ये होता है सुबह चार बजे उठना है तो आपको साढ़े आठ या नौ बजे तक सो जाना चाहिए। बस यही थोड़ा बहुत आधे घंटे का अंतर रहता है हर चीज़ में। और अभी जो है बर्तन वगैरह साफ़ हो गए, थोड़े से बर्तन थे, ज़्यादा नहीं थे। और उससे पहले भी मैं जैसे थोड़े थोड़े बहुत बर्तन होते हैं ना, कई अगर मेरे पास टाइम होता है तो बीच बीच में मैं बर्तन साफ़ करती रहती हूँ। अगर थोड़े बहुत हो जाते तो साथ साथ में निपटा देती हूँ मैं, अगर ज़्यादा हो जाते हैं तो फिर मैं एक साथ सारे कर लेती हूँ। अभी पहले थोड़े बहुत मैं कर चुकी थी, थोड़े बहुत मैंने अभी कर दिए हैं, बाद में साफ़ करने के बाद जो है वो मैंने कर दिए थे। जैसे बच्चों के दूध के थे, चाय का था, रात को दूध काफ़ी लेट पिया था हिमांक के पापा ने, तो वो जो बर्तन में होते हैं ना रात के दूध वगैरह के, वो मैं छोड़ देती हूँ।
अभी लगा लेते हैं पोछा। हमारा लास्ट टाइम काम जो है वो रहता है क्योंकि क्लीनिंग हो गई है, बेड वगैरह झाड़ कर बिछा दिए हैं, किचन का सारा काम हो गया, एक डीप क्लीनिंग किचन की जो है वो हो गई है। और आप ये सोचोगे कि मैं फ़ोन में क्या कर रही हूँ, तो व्लॉगर का काम ही भाई कुछ ऐसा होता है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी इंपॉर्टेंट होती है, हमें टाइम टाइम से जो शेयर करनी होती है, देखनी होती हैं और बतानी भी होती है, अपडेट करनी होती है। तो वैसे एक प्रॉपर टाइम में अगर मैं नहीं निकाल पा रही होती हूँ तो ऐसा ही जो है थोड़ा बहुत अपना काम करते करते बीच में कुछ ना कुछ जो है वो मैं देख लेती हूँ, क्योंकि बहुत बार क्या होता है चुटपुट से काम होते हैं और वो तुरंत के तुरंत करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं। बस इसीलिए ऐसे ही घूमते फिरते काम करते करते मैं ऐसे अपने जो है वो सारे काम जो है वो कर लेती हूँ। अभी जो पोछा वगैरह लगा रही हूँ, लगाने के बाद जो मैं नहाने जाऊँगी और आने के बाद मैं व्लॉग की एडिटिंग वगैरह करूँगी, क्योंकि सारे काम करते करते मुझे जो है आज दस जो है वो बज गए थे। दस बजने के बाद फिर मुझे नहाकर मुझे जो है खाना वगैरह भी खाना है। अगर मेरा काम जो है साढ़े नौ तक दस बजे तक हो जाता है तो मैं नहाकर खाना खा लेती हूँ। अगर मेरा काम थोड़ा सा लेट हो जाता है तो मैं बीच में ही जो है वो खाना खाने बैठ जाती हूँ, क्योंकि सुबह की दियाबाती जो है वो हिमांक के पापा करके जाते हैं। तो ये टोटली सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपके साथ क्या सिचुएशन है, आपकी सिचुएशन से आप गुजर रहे हो, और ज़्यादा कुछ नहीं है। पोछा हमारा हो गया, घर की सारी क्लीनिंग जो है वो अच्छे से हो गई है। अभी मैं व्लॉग का एंड करूँगी मैं यहीं पे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, टिल then bye bye. जो फर्स्ट टाइम विजिट कर रहा है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना, चैनल को नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना। Thank you so for thank you so much for watching my vlog. Thank you so much.